पंजाब दे दो सके परामा दी हैरान कर दी कहाणी जहाज दे पईये चल लोग के पौंचे सन इंग लैंड माइनस सट डिगरी तापमान चारी हजार फुट दी उचाई दे जहाज दी सफीट 900 किलोमेटर प्रती कंटा दस कंटे आंदी फ्लाइट तो बाद आखिर कर पौंचे इंग लैंड पूरी कहाणी तो अनुदास ने आँ साल 1906 में अक्तूबर दा मेहिना ते दो प्रा विजे सैनी या ते परदीप सैनी दो में इंग्लेंड जाना चौंदे सन विदेश जाना चौंदे सन मजबूरी सी पर उना कोड ना ता पैसे सी ते ना ही उना कोड वीजा पर उना ने मंचतार ली कि ओ इंग्लेंड जरूर जानगे पहले एक एजेंट कोड गए ते एजेंट ने कहा कि ओ लगेज वाली था ते तो अनुद लोकों के पेश जवेगा पर उसने ठगी कर लई जिस तो बाद दो में पर आप बस चड़के दिल्ली पहुंच जानदेने एएरपोर्ट उना कोड ना ता वीजा होंदा है ते ना ही उना कोड पैसे होंदेने के हो इंग्लेंड जा सकत पर हो एएरपोर्ट दे आले द्वाले कोमना शुरू कर देने दस दिन तक एएरपोर्ट दे आले द्वाले कोमना रेकी कर देने ते रा लब देने के किमें हो एएरपोर्ट दे अंदर दाखल हो सकन क्यूंके में दरवाजे ते ता सक्योर्टी सी हलाकि आज दे मुकाबले काफी सरख्या कट सी ते किमे ना किमे दास दिना दी रेकी तो बात उना नो एक रा लप जानदा है एरपोर्ट दे अंदर जानदा ते उ पहुंच जानदे ने उस थांते जितनों जहाज टेक आफ कर देने रात दा वक्त सी ब्रेटिश एरवेज दा जहाज सी लंडन जान ली त्यार सी पहला तो किती प्लैनिंग दे मताबो को जहाज दे लेंडिंग गेर वाड़ी थांते लुक जान देने लेंडिंग गेर जेनी को थां होंदी है जित्थे एक बंदा लुक सकता है इस करके दो में प्रा अलाग अलाग दोमा लेंडिंग गेर वाड़ी थांते शुक जान देने लेंडिंग गेर ओ थां होंदी है जित्थे जहाज दा पईया टेक ओफ होंद तो बाद बेंड होंदा है पाव के फोल्ड होके उस थांते चले जान दा है ब्रिटिश एरवेज दा जहाज 900 किलोमेटर प्रती कंटेनर चल रहा सी ते देखते ही देखते हो 40,000 फुट दी उचाई तक महुंच गया जित्थे ऑक्सीजन ना मातर सी अचे तापमान माइनस 60 डिग्री जीरो डिग्री ते बर्फ जम जान दी है ते माइनस 60 डिग्री ते तुसी सोचो के की हाल होगी का बिना ऑक्सीजन दे माइनस 60 डिग्री तापमान 900 किलोमेटर प्रती कंटे दी रिफ्तार ते 40,000 फुट दी उचाई दो में परा जितन्दगी मौत दी लड़ाई लड़रे सन दस कंटे दी फिलाइट ते दस कंटे दी फिलाइट दो मापरामा ते पारी पैरे सी एक एक मिन्ट मसा ने कल रहा सी आखिर कार दो में परा बे उशो जान देने दस कांटें बाद फलाइट दिली तो लंडन दे हीतरो हवाई एंटे पहुंच दी है जदो सारे जातरी हवाई जहास देवे चो उत्तर जान दे ने लगेज भी कड़ लेया जान दा है फिर उत्तर दे क्रियों मेंबर्स दे पता लगदा है कि एक व्यक्ति जहास दे लेंडिंग गयर वाड़ी था दे लो क्या हुआ जान दे तरह तो उसनों बिना कुछ सोचे हॉस्पिट्र पहुंच जान दे चार दिन तक परदीप सैनी दा इलाज कीता जान दे जान दे जान द देखता है कि वह डॉक्ट्रा आते नर्सां दे विचाले के रहा हुआ सी ते सब तो पहला उस्दा सवाल ही हुंदा क्यों सब्सक्राइब कि उदो तक किसे नों नहीं सी पता के दूज्य लेंडिंग गयर दे वेच उस्दा प्राविनू क्या हुआ सी दे इस दी सूजना प देखता है दरसल लेंडिंग तो पहला ही विजे सैनी जहाज तो हेट हांटिंग जानदा है तो उस दी मौत हो जानदी है परदीप सैनी नों बहुत दुख होंदा है कि उस दप्रा जिंदा नहीं बचया परदीप ते गयर कनू निट अगनाल इंगलैंड पहुंचन ते उस खिलाफ मुकदमा चलाया ज़ान्दा है के ओ गयर कनू निट अगनाल इंगलैंड क्यों हो आया जिस्तो बाद ओ एधस्ता है के पंजाब दे वेचे खाड़कू बाद दे दौरान उसनों पंजाब पुलस्तों खत्रा सी अते एक अदम भी उसने पुलस्तों बचन ले चुक्या सी कई साल केस चलन तो बाद आखरकार 2014 अदे वेच परदीप सैनिकों इंगलेंड दी रेजिदेंस मिल जान दी है अते हो ओधे ही वास जान दा है ओधे ही व्या करवा लेंदा है बच्चे हों देने ते ओधे ही हो कैप चलाउन लग पेंदा है इंगलेंड पहुंचन तो बाद परदीप दास महिने अबाद मिरर नू एक इंटर्विव देंदा है जिस दे विचो दस्ता है के शोर बहुत प्यानक सी आवाज बहुत जादा सी जिस पईये उपरो सी और बहुत गर्म सी उसनू साड रहा सी वील हाउस कंब रहा सी तेहे पुचाड वरगा सी उसनुए दुख है के उस दे परादी मौत हो गई जिससी दो में जिऊंदे होंदे ता एक कहाणी पोर होनी सी पर दीपते विजे दी एक कहाणी हमेशा जाद कीती जान दी रहेगी कि कि में एक दो में पराद पंजाब तो इंगलैंड पहुंचे औस थ ते ऑक्सीजन भी नहीं सी चारी हजार फुट दे उचाई सी माइनस सट डिग्री दा ताप मांद सी ते फिर भी इस दे बावजूद ए दो में नौजवान दो में सके प्राइंग लैंड पहुंच जांदे ने हलांके परदीब सेनी जिन दा बद जन्द है ते उस दे परावेजे सेनी दी मौत जन्दी है